पहले दिन अगले पांच साल का ट्रेलर दिखाई दिया यहाँ एक तरफ विपक्ष मुद्दों को लेकर आक्रामक रहा वहीं दूसरी और प्रिधान मंत्री मोदी ने आपातकाल का मुद्दा उठा कर कॉंग्रस पर डाइरेक्ट अटेक किया विपक्ष सम्विधान की कौपी लेकर संसत भौन पहुचा तो पीम मोदी ने आपातकाल का मुद्दा उठा कर विपक्ष की रणनीतियों को हवार निकालने की कोशिश की और फिलाल सरकारों विपक्ष के तेवरों से साफ है कि मौजूदा संसत सत्र में सम्विधान और आपातकाल के मुद्दे पर घमासान तह है आई इस रिपोर्ट में देखते है अठारवी लोग सभा के पहले दिन सदन में संग्रा सदन में सत्ता का वार विपक्ष का पलटवार आपातकाल वर्सेज सम्विधान पर छिडा घमासान अठारवी लोग सभा के पहले दिन संसत में जम कर संग्राम हुआ प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी ने आपातकाल का जिक्र करके विपक्ष पर हम्ला बोड़ा तो विपक्ष संविधान के मुद्दे पर मुखर दिखा उधर संसद सत्र के पहले दिन ही विपक्षी संसदों ने संसद के बाहर जम कर विरोध प्रदर्शन किया इंडिया गडवंधन के संसदों ने सदन के बाहर मार्च निकला इस दोरान सांसदों के हाथ में सम्विधान की कॉपी भी थी, इस दोरान सूनिया गांधी, राहुल गांधी और मलिकारजुन खर्गे भी मौजूद रहे, उधर अखिलेश यादों के साथ समाजवादी पार्टी के सांसद भी सम्विधान की कॉपी लेकर प्रदर्शन करते दिखे विपक्ष जहां सम्मिधान के बहाने सरकार पर हल्ला बोल रहा है तो वहीं पीएम मोदी ने आपात काल का मुद्दा उठा कर विपक्ष को बैक फुट पर धकेलने की कोशिश की उन्होंने 50 साल पहले सम्मिधान की धज्यां उड़ाने वाले आपात काल का जिक्र किया संसत परिसर में मीडिया को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने बिना नाम लिये कहा कि 25 जून को आपात काल के 50 साल पूरे होंगे जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता जवाब में कॉंग्रेस अद्यक्ष मल्लिकार जुन खरगे ने पीएम मोदी के बयान पर पलतवार किय उन्होंने कहा कि लोगतांत्रिक परंपरा को खत्म किया जा रहा है कल 25 जून को भारत के लोगतांत्र पे जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के समिधान को पूरी तरा नकार दिया गया था समिधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोग तंत्रों को पूरी तरा दबोच दिया गया था एमर्जंसी के ये पचाच साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते हुए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो पचाच साल पहले की गई थी सब बार यही बात बोलेंगे और एमर्जन्सी के पचाच साल हो रहे हैं तो तुम एमर्जन्सी से विताउट डिक्लेरिंग एमर्जन्सी यू आर डूइंग इट इसलिए हर बार वही बात बोलके आप कितने दिन नहीं साही अपनी हुकमत करना चाहते हैं संसद सत्र के पहले दिन एक तरब संसद में नए संसदों की शपत हो रही थी तो वहीं संसद के बाहर सरकार और विपक्ष आर पार के मूट में थे पीम ने विपक्ष से जनता के हिद के लिए सायूग की अपीक्षा की वहीं राहुल ने संविधान का मुद्दा उठाते हुए पीम पर पलड़ पार किया और कहा कि हिंदुस्तान के संविधान को कोई शक्ती नहीं चूश सकते लोगों कोई अप्रेक्षा नहीं है कि नकरे होते रहें ड्रामा होते रहें लोग सबस्टंस चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं देश को एक अच्छे विपक्ष की आवर्शकता है। अठार्वी लोकसभा में विपक्ष मजबूत नजर आ रहा है। विपक्षी दलों के इंडिया एलाइंस के पास 234 सीते हैं। और जिस तरह से विपक्ष ने पहले दिन अपने तेवर दिखाए हैं। उससे यही लग रहा है कि सदन में विपक्ष बनाम सत्ता पक्ष की सियासी जंग मोचक होने वाली है। और आईए अब आपको संसद के शपत ग्रहन की कुछ तस्वीर दिखाते हैं यहाँ पर संसदों ने शपत लिए और जिसकी पूरे देश में चर्चा हो रही है। चर्चा इसलिए क्योंकि किसी ने मात्रुभाश्रा में हिंदी में शपत लिए तो किसी ने संस्कृत में तो कोई पंजाबी में शपत लेते हुए नजर आया है। तो तीन तस्वीरे स्वरकाप के सामने हैं बीजेपी सांसर कंगना रनाउत ने हिंदी में शपत लिए संस्कृत में बीजेपी सांसर बासूरी स्वाराज ने शपत लिए और पंजाबी में मनीश्तिवारी कॉंगर्स सांसर ने शपत लिए और पंजाबी में मनीश्तिवार और निश्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता क्षून रखूंगी तथा जिस पत को मैं ग्रहन करने वाली हूं उसके कतव्यों का श्रधा पुर्वक निर्वहन करूंगी अहम बासुरी स्वरा जह यह लोग सभाया सदस्वत्वेर निर्वाचता है श्रधाम निश्ठाम चाधारश शिशे आहम भारत स्य प्रभुताम अखंडताम चा अक्षन रक्षश्यामी तथा यत पदम ग्रहतुम अहम उद्धितह अस्मी तस्य करतव्यानी श्रधा पूर्वकम निर्विक्षश्यामी मैं मनिश्ट वारी जो लोकसभा दा मेंबर कि मैं कानून राही स्थापित पारद्य संविधान प्रती सची श्रधा ते निश्ठा रखांगा पारदी सब सम्रथा अथे अखंडता नू कैम रखांगा अथे जिस ओदेनू मैं संबालन वाला हां उस दे करतव्यानू श्रधा पूर्वक नभावांगा और पूर्व कें अंद्रे मंत्री और हिमाचल की हमेरपूर सीट से सांसद औराक ठाकू ने सांसद पत की शपत ले ली है प्रोटेम स्पीकर भर्थरी महताब ने नवनिर्वाचित सांसदों को शपत दिलाई बीजेपे आइटी सेल के हेड अमित मालवी ने इंडिया गड़बंदन पर निशाना साधाया अमित मालवी ने मोधी सरकार के तीसरे कारिकाल के पहले 15 दिनों की तुलना कॉंग्रेस शासित राज्यों से की है उन्होंने लिखा है कि एंडिया सरकार के 10 बड़े फैसलों की तुलना कॉंग्रेस शासित राज्यों के 10 फैसलों से की जाती है